Cookeasy and delicious में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी जो कि सिर्फ झटपट दो से तीन मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। ये रेसिपी उन टी लवर्स के लिए है जो चाय के बहुत ज़्यादा दीवाने हैं। गर्मी हो, सर्दी हो, कोई भी मौसम हो, चाय पीना नहीं छोड़ते हैं मेरी तरह। तो बनाना शुरू करते हैं। हमें चाहिए एक कप मिल्क। यहाँ पर मैंने ली है green cardmom, हरी इलायची, दो लौंगे Cloves, Ginger स्लाइसेस, अदरक के टुकड़े और Chaipatti एंड Sugar. तो फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। हम लेंगे एक पैन, गैस का फ्लेम करेंगे ऑन और उसमें डालेंगे दूध। ये मिल्क मैंने पैन के अंदर ऐड कर दिया है। इसके बाद हम डालेंगे Chaipatti. आप अपनी मनपसंद कोई सी भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं। Chaipatti डालने के बाद हम डालेंगे Sugar. अगर आप चीनी कम या ज़्यादा लेना चाहते हैं तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। उसके बाद Ginger और Green cardmom जिनको मैंने क्रश करके रखा है, हम उन्हें भी ऐड कर देंगे। और अब डालेंगे लौंग। लौंग से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाती है हमारी चाय। अब इसे हम अच्छे से पकने देंगे, इसमें इंतज़ार करेंगे आने का एक उबाल का। ये हमारी चाय में उबाल भी आ गया। देखा, मैंने कहा था ना मिनटों में बनने वाली रेसिपी है ये। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और दो से तीन मिनट पर इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। वाओ, देखा चाय का कलर इतना अच्छा आया है। ये हमारी चाय बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। गैस को बंद कर देंगे। अब एक स्ट्रेनर की मदद से इसे छान लेंगे। फ्रेंड्स, मेरे घर में मैं और मेरे फादर चाय के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं। वो भी चाय पीते हैं और मुझे भी, मैं भी चाय की आदी हूँ। मतलब मैं तो ये बिल्कुल परफेक्ट हमारी चाय बनकर तैयार हो चुकी है। अब मैं जा रही हूँ अपनी चाय को पीने के लिए, एंजॉय करने के लिए। होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और चाय को एंजॉय करें। ठीक है।